Hello dosto, आज फिर एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे यदि आपका पंजाब नेशनल बैंक में अकाउंट है और आप अपने अकाउंट की Aadhaar NPCI Aadhaar DBT link करना चाहते हैं तो आप घर बैठे अपने मोबाइल से बिना बैंक जाए अपने बैंक अकाउंट को आधार npci से कैसे लिंक कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में वही मैं आपको बताने वाला हूं। आधार npci और dbt दोनों एक ही होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल से बिना बैंक जाए कैसे अपने अकाउंट की आधार npci link कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको अपने मोबाइल में गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन हो जाने के बाद आपको यहाँ सर्च में लिखना है PNB NPCI link. PNB NPCI link लिखने के बाद आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपको पहले नंबर पर ही इसकी ऑफिशियल वेबसाइट मिलेगी। आपको यहाँ OTP based Aadhaar seeding and authentication of accounts आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे और आपको यहाँ पर click here for OTP based Aadhaar seeding का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर में अपना वह अकाउंट नंबर डालना है जो आपके पास पंजाब बैंक का अकाउंट नंबर है। अकाउंट नंबर डालने के बाद आप यह कैप्चा यहाँ पर इंटर कैप्चा में फिल कर देंगे और कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में जो मोबाइल नंबर आपका लिंक है उस पर एक ओटीपी जाएगा। वह ओटीपी आप यहाँ इंटर ओटीपी में फिल करेंगे और इंटर कैप्चा में आप यह कैप्चा कोड फिल कर देंगे और वैलिडेट पे क्लिक कर देंगे। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। आपको यहाँ नाम में आपका अकाउंट नंबर में जो नाम है वह आ जाएगा और यहाँ डोम में आपकी जन्मतिथि दिखाएगा, जेंडर में यहाँ पर मेल फीमेल दिखाएगा। उसके बाद आप यहाँ प्रोसीड फॉर आधार वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। आपको यहाँ आधार नंबर में अपना आधार नंबर डालना है और आपको यहाँ नीचे give consent to use Aadhaar for validation यहाँ पर आप यस कर देंगे। यस करने के बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा और आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी जाएगा। वह ओटीपी आप यहाँ पर इंटर द ओटीपी यहाँ पर ओटीपी वह फिल कर देंगे। जो ओटीपी आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल पर गया था वह ओटीपी आप यहाँ पर फिल करेंगे और वैलिडेट पे क्लिक कर देंगे। वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आपका आधार कार्ड आपके बैंक अकाउंट से dbt यानी npci से लिंक हो जाएगा और आपके सामने कुछ इस तरह से पॉपअप शो होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा आधार कार्ड यहाँ पर मेरे बैंक अकाउंट से आधार npci यानी dbt से लिंक हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ ओके पे क्लिक कर देंगे।
ओके पे क्लिक करने के बाद आपकी यहाँ पर सभी डिटेल आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं आधार डिटेल कैप्चर सक्सेसफुल। उसके बाद नाम में यहाँ पर आपका नाम दिखाएगा, डेट ऑफ बर्थ में आपकी जन्मतिथि दिखाएगा, जेंडर में मेल फीमेल दिखाएगा, केयर ऑफ में आपके यहाँ पर पिता का नाम दिखाएगा और आपका यहाँ पर पूरा एड्रेस दिखाएगा। नीचे आपका यहाँ पर गांव कस्बा जो है वह दिखाएगा और डिस्ट्रिक्ट में आपका जिला, स्टेट में आप जिस स्टेट से है वह शो करेगा, पिन कोड में आपका यहाँ पर पिन कोड और आप जिस कंट्री से है वह कंट्री यहाँ पर दिखाएगा आपको इंडिया, और नीचे अकाउंट नंबर में आपका अकाउंट नंबर आपको यहाँ शो करेगा। और कुछ समय के बाद आपका जो बैंक अकाउंट है वह आधार से लिंक हो जाएगा। इस तरह आप बहुत ही आसानी से घर बैठे अपने बैंक अकाउंट को आधार npci से लिंक कर सकते हैं। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।